कि हमाँ साथ हैं डॉक्टर संजेड शिधाल डॉक्टर रमेश हमान्सु एन अधर डॉक्टर्स आप लोगों का बहुत बहुत श्वागत है दियर डॉक्टर्स आज हम लोग डिस्टो करेंगे अगर हम लोग सो पेशन अगर पर देख रहे हैं तो उसमें सबस्क्राइब सेवंटी फाइब परसेंंट फिशर का होता है एक को दुर सियर ना छ стать लाइब sf chow से 9 9% क्छास 책 मुनीं जाने उन जाने में बिना किसी को दिखाएं फीस्ब्हा था लुब कि कि आप लोग भी देखते हैं जरमों पैशन अउनसे अचे हिश्टी लेते हैं तो पैशन्ट पहले कहता है कि हमें rap भवशीर हो गया है बट जब रूपका उसके शुम्टम्स पूछते हैं तो सिंटम्स के बेस पर मुझे करते हैं तो भी पर निरधायत करते कितने प्रकार के होते हैं किस टाइप से दिखाई देते हैं और लास्ट में दिखाएंगे कि कैसे हम लोग फिशर को विद्धिहलवाप चार सूत्र आइन जैसे यह फिशर है अब देख सकते हैं इसको फिशर है और यह फिशर जो है वह पूल डूप से ठीक हो गया है यह इस केस को चार अप्लिकेशन विद्धिवरा लोकल अप्लिकेशन अगर हम लोग अप्लाई करते हैं तो भी फिशर काफी हद तक ठीक हो जाते हैं लगबग 20-30% फिशर ऐसे ही ठी जरी तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं फिशर होता क्या है जैसे माल लेते हैं यह हमारी रेक्टम है यह एनल कैनाल है ठीक है एनल कैनाल की लेंद कितनी होती है डिक्ट ऑई माल शो अक्ट लिगबग 4 cm यह कौन सी मसल होती है नो लिवेटाइन नई मसल लिवेटाइन इस तरह विदा में यह एक्स्टर्ना स्फंग्टर फूरे इनल कर रखता है और इंटर्ना स्फंग्टर कि अब कर रखता है रिद्ध बगती मुना भाग को और बीचो बीच कौन सी एक लाइन मिलती है मैं तो हम लोग जो पढ़ जाता है नो जो देंट्र साथ होती है इसके नीचे और कि यहां पर想 रगग जालग कर दो यहां था जो म॰ाइंड लेन होती है फिशर हो जाती है तो अब तो डिरिंग दा प्रोइसेस ऑफ हेलिंग जब हीलिंग की प्रीकिया चलाई होती है तो नीचे की तरफ एक स्किन बनती है जिसको हम लोग बोलते हैं इस्किन टैक्स यह सेंटिनल पाइल बोलते हैं और उपर की तरफ एक इसकिन जो आपर गूर्व बनती यह उसको बोलते हैं हम लोग हाईपाट्रॉफ़इड पैपला तो आपको हम लाइब दिखा रहे हैं कि कैसे हाइपा ट्रॉफाइट पैपला बनते हैं आप देखे यह क्या है एक लॉंगिचुनल कट है जैसे हम चार पिच्चर है मेरे पास एक्यूटर क्रोनिक यहां पे देख रहे हैं एक कट लगा हुआ है रेड रेड दिख रहा है आप हम पर आप नहीं आधर यहां पर हियोगा केशा ऑफ के और अ कि अगर बढ़ देखिंग यहां पर बनना शुरह और सब रहा है तो यह है क्रोनिक फिश क्रों पर पहचान है है दो महीने से अगर ज्यादा कट लगा रहा है तो यहां पर इसके टैग बना सुरू हो जाते हैं उसे हम लोग क्रोनिक आफ होते हैं क्रोनिक कंडिशन में का होता है इसके टैग नीचे की तरह मिलता है और उपर हाइपाट्रोफड पैपला जैसे आपको हाइपाट्रोफड इसमें नहीं दिख रहा है क्योंकि बहुत अंदर होता है आप इसमें देख सकते हैं यह केस है यहां पर हाइपाट्रोफड पैपला दिखें सफे सब दिख रहा है ग्रोथ यह हाप अपर टोफड पैपला होती है ओके तो वाट इस फिशर अल्गी चुटनल कट इस इन ज़ादा तो रोनो इक्रीड में आपको जो अलसर होता है जो घाव होता जो गया होता है जो कट और जो प्लीत होताँ इस अन्यफलेम नहीं नहीं होते हैं अ श्यक्रक केसि का प्र इं होता थोदा जदा होता है उस समय एक उडिशन में चुकि में अभी भी कट लगा थोदा तो हम लोग ऐसे पहचानते हैं अब इसको कैसे पहचाने कि यह फिशर है यह तो आपने देख लिया लेकिन डिफिरेंशल डियाग्नोसिस बनाएं क्योंकि मलदवार में केवल फिशर ही नहीं होता हो सकता है आपके साथ जो पेशेंट आया है वह फिशर के साथ साथ पाइल्स मास भी हो सकते हैं तो आपको कि पाइल्स मास दिखाते हैं जैसे यह केस देख रहे हैं यह क्या है पाइल्स कौन-कौन से यह कौन से पाइल्स है डोक्टर हिमांशो एक्स्टरनल हेमराइड एक्स्टरनल हेमराइड कैसे दिखते हैं जैसे आपका परेनल स्किन का कलर होता है वही color का अगर आपके मलदवार के आसपास swelling है तो उसको क्या बोलते हैं external hemorrhoid कई बार sentinel tag को लोग पाइल समझते हैं यह जो skin लटक रही है यहां पर दिख रहा है जो फोल यहां पर ठीक है इसको क्या समझते हैं लोग पाइल्स तो इसकिन टैग और पाइल्स में कैसे अंतर आप पहचान होगे इस वाले में अगर आप देखे जो ग्रोथ दिख रही है यह आप जनरल लेंगे तो गोल गोल दिखाए तरह है इसकी कलर है आप दबाएंगे तो वह पफी मतलब जिसे स्पॉंजी टाइप का होगा जब आप उसको प्रेस्ट करेंगे तो आपको लगए यह दब रहा है जिसे पीडल इड्मा में चेक करते हैं अगर फाल एरिया का स्वेलिंग होती है तो कैसा होता हार्ड स्वेलिंग होती है दबाने से दबता नहीं है लेकिन अगर एसाइटिस की वज़ए से होता है मतलब बैख दूर्ड और स्वेलिंग होता है फीडल इडम फाहरा ऑी दो लेकिन अगर फिश्सर का-स्किन टैइग है तो दबाने से हार्ड मेंak कि ने पयचान होएं अप लोगो एक स्किनटर और पाईब मैंस में असमझा समझ जाओगे कुण से पाइल मास एक्टेनल पाइल मास इसी तरह एक pies होता है इंटर्णल पाइल मास कि दूछे करें लिड़ी चरी को को है यह इंटर्नल पायल से होते हैं model तो कई वार हेपा से पेशेंट आता है जिसमें आपको तीनों चीजे मिलेंगी जैसे आप यहां पीछ पिच्छर बहुत नजदीक से आपको दिखा रहा हूँ यह कट लगा हुआ है लाइट जला दिए सही है यह कट लगा हुआ है कट लगा है अब भी ताजा ताजा कट है ठीक है हो सकता है इसको पहले से भी मदब कट रहा हो लेकिन जब अभी हमारे पास आया तो इसमें कट आप रहे हैं और यह जो आप किनारे किनारे फोल्ड देख रहे हैं यह एक्स्टरनल है ठीक है तो कई बार आपको जैसे इस पिच्चर में ज्यादा के रामको मिल लेगा यह पीच्टर आ देखें अगे एक्सटर लिए निटकी हमाई पास जब पेशेंट राता है तो वो सब कुछ एक साथ लेके आ जाता है तो आप कैसे डिफिरेंशल डियागनोसी बनाओगे फिशर से देखकर एक लंबा सा तुरह को आगा दो नीचे इसकीं ट्राइब उसकें जूड़ा है तो छेट गलर क्रर जाए जैसे मा लेते हैं यह पेशेंट आया था हमाय पास यहां पर इनको कट लगा हुआ है ठीक है यह देखिए काफी डीप कट है यहां पर इसकीन के फोल्ड आप चारो तो आप देख सकते हैं दिखाई दे रहे हैं न फिशर में चार चीज़ें आपको मिलती है कैसे पहचानेंगे कि पेशन को पाइल से कि फिशर है माल लेते हैं अ पहला है पें अ दूसरा है बर्निंग आ तीसरा है इचिंग चोधा है ब्लेडिंग अ है न चार कंप्लेंच करता अगर उसको फिशर है तो पहले तो पेंबहुत ज्यादा दर्द होता है इसको अम लोग मौटन में इसको क्या बोलते हैं पियर्सिंग है नो पेंच जो है वो शार्फ सूटिंग पेन हैं बहुत तेज दर सार्फ सूटिंग और आर्वेद में क्या बोलते हैं करतनवत पीड़ा यानि किस जैसे कोई कैंचे से काट रहा हमाई मलदवार के अंदर तो पेन बहुत ज़्यादा होता है इस तरह की पीड़ा ना पाइल्स में होती है ना फिश में बर्निंग जलन बहुत ज़्यादा होती है किसमें मिलेगी केवल फिशर में पाइल्स में और फिश्वला में बर्निंग नहीं मिलती है जनरली हम जो बात करें जनरल टर्म बोले हैं होने के तो कुछ भी होता है लेकिन पेन बहुत ज़्यादा होगा तो फिशर शार्फ स होती है फंगल इंफेक्शन कई बार मलदवार के आसपास फंगल इंफेक्शन लग जाते हैं तो उसमें भी इचिंग होती है तो आपको यह देख लेना है कि अगर क्यों इचिंग बता रहा है तो एक बार प्रडेक्टर एक्जामिशन करके चेक कर लिए कहीं आइसा तो नहीं फिशर में जो ब्लीडिंग होती है वह जब आप पेशन से हिस्ट्री लेंगे कहेंगे जब आप मलत्या के लिए बैठते हैं तो बलड कैसा आता है अगर बहुत तेज़ धार देके आ रहा है पिच्कारी जैसा बलड आ रहा है तो इट्समीन की कोई बड़ी वेन कट गई है सुप्रीय लेंट्र वेन टीर हो गई है और कई बार ऐसा होता है कि एक्स्टरनल जो पाइल्स होते हैं उसमें चोट लगने की वज़ा से जैसे माले कौइंस्टी पेशन बहुत जदा है फीकॉलिद समझते हैं आप लोग हाड इस्टूल को फीकॉलिद बोलते हैं माले नाखून से चोट लग जाती है इस एक्स्टरनल हीमोराइट फट जाते हैं एक्स्टरनल हीमोराइट मतला इंफियर रेक्टल वेन वह क्या हो गई टीर हो गई फुट गई तो खून बहुत ज़्यादा बहता है देखा है ना आपनोंको ने बहुत सार केस पेशन जैसे ही ब जादा रोग अग्जामनेशन आँग देखकर तुरंज चेक करेंगे कहीं ऐसा तो नहीं पेशन आपका एनीमिक है तो हम लोग चार सिम्टम सोते हैं पेशन को पेञ, बर्निंग, इचिंग और ब्लीडिंग पेञ बहुत ज़्यादा होगा, बर्निंग बहुत ज़्यादा होगी इचिंग कम मात्रा में होगी या थोड़ा बहुत होगी लेकिन differential diagnosis किस से बनाएंगे fungal infection से और bleeding कम है तो fissure ज़्यादा है तो पाई कर भार fissure में bleeding होती ही नहीं है थिक है तो यह हो गया आपका कि अब आता कि complication क्या होते हैं फिषर में जैसे फिषर किसी को है तो आप तो हम लेटिन सही से ज़्यादे थे अब मेरा बहुत कॉंस्टिपेशन बहुत ज़्यादा हो गया है तो ऐसा क्यों हो रहा है तेज बोलिया वह आपना फाइवाड़ाइट कम लेता है और खाना और दसीदा खाता है मीट ज्यादा खान लिया और देखे हमने कॉंप्लिकेशन की बात की हमने डाइट की बात नहीं कि आप जो है डाइट पर चले गए क्योंकि हो सकता है पेन के वज़े से खाना कम खा रहो बहुत देखें जब भी पेशन को क्रोंई कॉंस्टीपेशन हो गाई या पेन बहुत जयादा हो गा मालतेशन को यहां पर अपैसे अर्य एक्जांपल यह Fishing केस्पांस तेज फासे का ओटान का इनर्वेशन है और ओटनामिक नर्व esi के पिअ टेंप्रीचर को सेंस नहीं करती है अगर यहां पे घरा छोड भ्ही लग जाए तो प्रेशट को दर्धी नीहां करती है तो देन्टेंट लाइन के Pudential Nerv पड़ा आपने पुटेंडल नर्व कुटेंडल नर्व में पुटेंडल नर्व जो होती है यहां पर कुट अपने सप्लाइप है हम लोग जब नर्वस सिस्टम थोरा स सदिस्टूर करेंगे तो आपको डिटेल में पताऊंगा तो यहां पर a नर्वस सिस्टम का इनर्वेशन होता है बिलो देंटेट लाइन बहुत ज्यादा पेन होता है जब भी यहां पर पेन होगा जैसे आपको सुई चुप जातों अपका हाथ कैसे होगा अंदर क्यों खीचेगा इसी तरह जब मल द्वार पेन होता है तो पेशन क्या करता है आपन और पर च्पाज में की वजह से मल द्वार चोटा हो जाता है पेशन कहेंगा आप जब प्रक्रेट करेंगे तो देखेंगे मल द्वार उसका फैले गए नहीं है ऐसे लगए कि आपका फिंगर नहीं जा रही एंदर जब पर रेट एमिशन करेंगे तो विकॉज आप नीनेन नहीं तो लगबग एक तीन बटा चार भाग यह कवर करता है यह जो होता है आट्व नर्व की वज़ास posaven और ये यह आट्रोज़नोंगर आप मासल से बना होता है जो समझें नहीं अब अंडर रिम्न रिट रिड्य मन यह यह कि इसका कंट्रोल अपने आफ होता है और यह इसमें चार चीज़ याद रखना है इंटरनल स्फिंटर रिक्टम की जो सर्कुलर मसल होती है उसका उसका सब्सक्राइब करें या ऐसक एक नाली अग्ष्ण को जांता है और भी यह इसके स्प्राइब szczegól सब्सक्राइब का हPhone करो दिनक्राइब ऑनलने में चोंट्रह में सब्सक्राइब और यह श्याव हुआ है उसका इसमें यह 50 तोन हो सफुंक्तर के बना होता है के यह मैनल को कबWith रखता है इस इस और इस में 3 पिंठ नंत होता है जो एक्सका कि स्टmor इसके 3 कंपोनेंट्स होते हैं कि बूलता है पूरतलियम से तोर में मुलनार बनाती है और जब पेन रहता है तो तो इसी लिए आपने पढ़ा होगा लॉड डालेटेशन पढ़ाए कभी फिशर का एक ट्रीटमेंट होता है पेशन से यह यहां पर डालेट करते हैं इनलकैनल को ताकि हमारे जो इस फिंटर के स्पाज में वह देद्रे क्या हो जाएं रिलाक्स हो जाएं आपने देखा होगा हम लोग जब फिशर का पेशन रहता है उनको बोलते हैं कि आप जेंटल अपने हाथ से धीरे धीरे अपनी एनलकैनल को धीरे धीरे डालेट करिया ठीक है ताकि आपको इंजरी भी नहों और धीरे धीरे जो आपके एनल इस पाज में वह धीरे धीरे क्या हो जाएं रिलाक्स तो एक treatment आपको दिखाते हैं इतना तो समझ में आ गया तो आप इसके treatment की बात करें जैसे हम आपको यहां पर दिखा है एक केस दिखा रहे हैं देखिए internal hemorrhoid dented line के उपर होते हैं external hemorrhoid dented line के नीचे होते हैं ठीके clear हो गया जैसे एक केस फिशर का six o clock पे फिशर होता है हाँ अब थोड़ा से यह पढ़ते हैं कि अगर पूरुष है तो उसको फिशर कहां ज्यादा बनता है और महिला है तो फिशर कहां ज्यादा बनता है बताए डोक सम्ट अगर पूरुष है पूरुष आपकी यहां क्लिनिक पर आया अब पूरुषों में क्यों ऐसा है क्योंकि जो आपकी तेज बोलिए तो रवाज है क्योंकि पीछे ही होती है जो कि आपके जो मल जहां इखटा होता है उसको प्रिशर दिया रहती है और फोल रहता है तो देखो बिटा यह कौन सा सेक्शन है सजाइटल सुरी कॉरनल अगर सजाइटल सक्साइब यह क्या होती है सब्सक्राइब कॉकिक्स है यह सबस्क्राम और कोकिक्स है और यह माई आइसे होती है ठीक है तो जो पूरुषों में पीछे की तरफ जैसे यहां पर देखे है यह क्या है back side में पूरुशों में 80 प्रत्सत नब्द करवेचर तरह कि वजह से ऐसा होता है और महिलाओं में जो फिशर होता है वह हमेसा एंट्रीर साइड में हो गा अशी प्रसत अंटियर साइड में यानि उपर की तरफ पिशाब के रास्ते तरफ और 20 परसन नीचे तरफ यानि अगर महिला होंगी तो कट किदर लगेगा इस तरफ अब पुरुस होंगे तो कट किदर लगेगा इस तरफ जैसे हम बैठे हैं तो हम अपना सारा काम तो कर रहे हाथ पैर चला रहे हैं सब कुछ चला है ब्लेड सर्कुरेशन इस समय बैठने के तोरह पर सबसे कम कहा हो रहा है प्रियनल रीजन में क्योंकि आप बैठे हुए है प्रेशर की वज़़ा से ब्लेड सप्लाई क्या है कम है तो रिलेटिव इसे लिए कहते हैं कि यह बिमारी उन लोगों को थोड़ा ज्यादा होती है जो सेटेंटरी लाइब जीते हैं जो करते हैं इसलिए हम लोग कहते हैं कि आप थोड़ा सा चला फिरा करिए ज्यादा तर मूब किया करें इस ट्रीटमेंट क्या है त्रीटमेंट में हम लोग क्या करते हैं अगर हम अपने आरवेद की हिसाब से देखें तो कभी भी ऐसे फिशर को अगर आप सिर्फ सोचें हम पर दिवाइड करते हैं सबसे पहले डाइट क्योंकि अगर आपका मल हाड नहीं होगा अगर आपका इस टूल हाड नहीं होगा तो जब लेट इन जाते हैं तब ही तो होता है जैसे ही लेट रिक्टमसे एनुरटर रिंग से होते हुए और में पहुँंचती है अगर माल मल का साइज ज्यादा बड़ा है हाड है तो क्या करेगा यहां पर फ्रिक्शन क्रेट करेगा घरसंड की वज़ा से जो अलसर हील हो रहा था रोज वह क्या हो जागा फिर से ताजा हो जागा इसी लिए फिशर की टीट में सबसे पहली सर्थ क्या होने चाहिए कॉंस्टिपेशन नहीं होना चाहिए पेड साफ होना चाहिए अगर लेटिन हाड होती रहेगी तो यह फिशर है वह बार-बार बनता रहेगा और एक्यूट कंडिशन का फिशर क्रोणिंग में बदा है ज्यादा ज्यादा फल खिलाने है पानी देने हैं ऐसा हमने मल की मात्रा ज्यादा बने कम से कम कर दता है कि धबात और ओयलिंग ज्यात्यादी तेल हमालrhγों में सेंची आटार्विध जैसे पिछकारी की तरह यूज हो जट की तरह यूज करना है जब हम इसमें ऑईल डलवा देते हैं जैसे हमने माल यह एक स्रिंज लिया और इसमें तेल डलवा दिया ठीक है तो तो तेल जो होता जाता है एक तो मेडिकेटेड़ और है इस पसलीफ और मलदवार के लिए जाएगी जो इस टूल है वह आसानी से फिसल के बार आजागा पहला फाइदा दूसरा जब तेल जाता है रिक्टर में पहुंच गया तो जो मल का पहला पार्ट होता है लेट्रिंग करते समय पहला पार्ट गुल्ठी टैप को होता है जब वह तेल से भीग जाएगा तो मल आसानी से पास हो जागा तो हमने क्या किया फिसकल इंजिरी जो बार-बार हो रही थी उसको बचा लिया हमने अलसर को बार-बार ठोकर लगने से बचा दिया एक्जामपल आपके हाथ में चोट लगी हो उंगली में तो क्या उस हाथ से ज्यादा काम करेंगे कि कुछ दिन उ होते हैं जो घहा होते हैं वह जल्दी हील कर जाते हैं और आप जानते हैं कि तेल में कोई भी bacteria fungus या कोई भी Infective Part वहां पे ग्रों नहीं कर सकता है तो जब आपके जो phisher का जो बेड है उस पे तेल की एक लेयर लग जाएगी तो जो आपके मल में gram ग्राम निगेटिव ग्राम पॉस्टिव एनरोबिग वाहां पर आके इंफक्शन कर जाता है लोगों को उससे हमने पेशेंट को बचा लिया और तेल में help करने लगा और अगर आर्वेद के बात करें तो अगर हमारा तेल रिट्टम में पहुंच जाता है तो रिट्टम कहे का आसा है कि मलका आसा है और कि आपान वायू कि आपान वायू एकॉडिन टू अर्वेदा वायू जो वहाँ पे वात है आपान वायू उसने क्या कर रखा उसी कि उस दोस की वज़े से तो यहां बंड़ा है बिमारी हमने क्या कर दिया ऑइल को यूज किया ऑइल को यूज किया तो उसने क्या किया जो उसका रूख शिता थी तेल लगाकर हमने क्या किया उसको इसनिक्द कर दिया वाद का समन हो गया वाद के जित हम यहां पे दोसों को स्रोतस से लागे कोष्टों मिला रहे हैं ताकि जब आप संसोधन चिकिस्था करें तो वह दोस बाहर निकल जाए सरीर से क्लिर आरवेद के हिसाब से समझ लिजे तो हमने इश्नेहन करा दिया हमने ऑयल सुबह सुबह डलवा दिया अपान वायू वहां पर जो इकठा थी उसको हमने कम कर दिया वाद को कम किया वाद क्या होता है सबसे प्रधान दोस होता है पित और कफ को क्या कर देता है उसको भी म स्रोतों में दोस होते हैं वह क्लिन हो जाते हैं यानि थोड़ा सा गील हो जाते हैं अब वह मूब करने के त्यार हैं जैसे हमने सहाई हमने तेल डरवाया फिर हमने भूला कि लैर्टिन सहाने पाछ सिर्जबात कर लिएक है तरह से क्या है स्व founders स्वेदन से क्या होता है जो मल्द्याय करना चенд चाह्ता हैं सो घ इसे बात कराना से बात करने से क्या फायदा होगा जैसे हैं धश्फंक्टरस होते हैं मदे पढ़ा सरी हो जाता है तो यह सब्सक्राइब का हुघ चलो फीर जाए गरम पानी में बैठने जैसे ही ब्लड सर्कूरेशन तेज होगा जो इंफ्लामेशन प्रक्रिया चल लगए वह हीलिंग प्रक्रिया तेज हो जाएगी और पानी में बैठने से आप कितना भी अच्छा समच कर लिए थोड़ा बहुत मल फिशर के बेट पर लगा रहता है वह क्लीन हो जाएगा तो यह बेनिफिट है बाकी हम लोग इसका जो संसमन्च किस्ता जो हम लोग करेंगे वह हम लोग आगे करते हैं और देखें यह वाला एक केस दिखा देते हैं यह फिशर था इसको छार अप्लिकेशन द्वारा कैसे फूरूप से ठीक कर लिए गया है नेक्स हम लोग डिस्स करते है अगे